तो यार आज मैं आपको laptop बताऊंगा for developers के लिए तो बई अगर आप as a developer काम करते हो in 2021 में आपको laptop search out करे हो जिस पर आपने heavy software पर काम करना को loaded file पर काम करना ये video मैं especially आपके लिए बना रहा हूँ plus मैं आपको कहना जाता हूँ अगर आपको बज़े 90 ताउं से लिए 2 लाक है आ price range की बात कर लेते हैं तो अभी बहुत करते हैं अगर आपको नाटी ताउं से लेके वाल लाक टैन थाउंड हो जाता है इस price range में मैंने दो laptop रखे हैं पहला आता है असूस रॉग जैप्रस जी फॉर्ण दूसरा होता है असूस रॉग से ट्रिक्स की अगे अगर मैं बात कर बात करते हैं अगर मैं इस लेप्टाप की बात करूँ इसका जो स्टालिसिक दिजान तो मिली जाता है उसके साथ सच्छे स्पैस्फिकेशन के पूरा लुटेड है आपको 16GB RAM मिल जाएगी i7 देखनी को मिल जाएगा 4GB ग्राफिक कार्ड मिल जाएगा उसके बाद हम डिस् चल जाएगा तो यह डिस्प्ले की बात हों को 15.16 फ्लस्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाती जो की आई-पैस लावल डिस्प्ले जो की 144 रिफ्रेश एट के साथ आती आप और सैसर की बात करूं आपको i5 जा i7 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ storage की बात हों को 16GB RAM मिल जाती प्लस 85 तो उससे स्टार्ट हो जाता है एंड जो मैंने आपको वेर्ड बताया वह एक लाग के बिजड़ता कर जा सकता है ठीक है उससे एक लाग से कम ही मिल जागा अपर नहीं जाने वाला तो स्पैसिफिकेशन के कॉर्डिल देखा जै लैप्टाप पूरा तगड़ा मिल जाता प्लस स्टारी से डिजाइन है आगे बात करता है सूस्राग जैप्रस जी फॉर्डिन की तो डिस्प्ले की बात करूं आपको 14 इंच फुल हटी प्लस डिस्प्ले मिल जाती जो कि आई पैस एंटी के लिए डिस्प्ले जो की 120 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिलते है पर स की और जाने आप जा सकते हो अप्रेश्ट की बातों को विंडो टैम मिल जाते है बैंटरी लाफ की बात करो आपको टैन आवस का बैंटरी लाफ परवाइड करा देता है प्राइस की बातों को 90,000 के बड़र में असूस रॉक्स जी फॉर्डिन देखने को मिल जाएगा तो मैंने आपको दोनों ही लैपटॉप के बता दिया है अभी बात करते हैं दोनों में से कौन सा लेना चाहिए तो यार सबसे पहले मैं आपको बता दो शूस रॉक्स जी फॉर्डिन का डिजान कल रूप करा ज्यादा अच्छे है ऐस कंपारिजन किया जाए असूस रॉक्स के साथ बर असूस रॉक्स के जो स्पैसिफिकेशन है वह ज्यादा तगड़े आपको देखने को मिल जाते हैं कम प्राइज में अच्छे फिचर्स पर वायर करते हैं तो आपने देखना अगर आपको स्पैसिफिकेशन लोडिड चाहिए तो भाई असूस रॉक्स आपके लास्तिम करना जाते हो गेमिंग लास्तिम करना जाते है जा फिर आज तक कोई भी आपने हैवी सफ्ट्रेय यूज़ करना आपके लिए श्पैसिल ये लैप्टाप बने हैं दोनों लैप्टाप बहुत तग रहे हैं आगे बात करते हैं अगर आपका बज़िट वान लाग 40,000 हो जाता है इस प्राइच रिंज में यार मैंने रखे हैं दो लैप्टप ये दोनों लैप्टप अगर आपने ऐजा प्रो काम करना जाता है तो भी आपको बहुत सूट करने वाले हैं मैं बात कर रहा हूं Microsoft Surface Book 3 की end मैं बात करूँ HP Spectre X360 की दोनों लैप्टप बहुत तगड़े हैं International Creators हो गए developers हो गए जा कोई भी बंदा हो गया वो बहुत लैप्टप ये दोनों लाइक करते हैं इनकी design इनकी build quality इनकी color इनकी display quality प्लस इनकी जो specification है आपको बहुत तगड़े दीखने को मिल जाते हैं बात कर लेते हैं दोनों के main specification की मैं deeply आपको बता देता हूं आपको 8GB RAM भी मिल जागी आपको 16GB RAM भी मिल जागी प्लस भाई अगर आपने 32GB RAM की और जाना है वो भी आपको देखने को मिल जागी operating system की बात करों को Windows 10 मिल जाते है बैटरी की बात करों को 11 hours का बैंटरी लाइफ प्रवाइड कर देता है प्राइस की बात करों यह 90,000 से स्टार्ट हो जाता है इसका budget range या 2,000,000 के budget से भी अब पर चला जाता है तो भी बात करते है HP Spectre X360 की तो डिस्प्ले की बात करों आपको 15.6-4K touchscreen मिल जाती जो की HP Pen के साथ आते है पर processor की बात को i7 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करों आपको 16GB RAM मिल जाते है प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बात करों आपको 4GB मिल जाएगा 6GB मिल जाएगा मतलों इसके model होगा रहा बहुत आता है ठीक है यह start हो जाता है 90,000 से एंड इसका budget यार 5,000,000 के बज़र तक भी चला जाता है इसका budget यार 2,50,000 के budget तक भी चला जाता है तो specification increase decrease होते जाएगे जितना आप यह करोगे उसके according आपको specification देखने को मिल जाएगे तो यह main specification अभी मैंने आपको इन दोनों laptops के भी बता लिए तो भी अगर आपने ऐसा developer काम करना है programming करना या coding करना उसके बाद भी अगर आपने फोटो एक्टिंग करना है वीडियो एक्टिंग करना है जब कोई भी हैवी software यूज़ करना है यह दोनों laptop भी आपके लिए perfect deal हो हो जाता है इस price range की बात कर लेते हैं तो भई अगर आपका बज़ेदे डेड़ लाग से लेके दो लाग हो जाता है इस price range में मैं आपको सीधा बोलना चाहता हूँ आपके लिए perfect deal हो जकती है apple macbook 13 या apple macbook pro तो या as a developer के लिए as a creator के लिए as a creator के लिए as a developer के लिए अगर आप सी चीज़े के लिए apple macbook बनी है बस मैं आपको यह कहना जाता हूँ आपने 16 GB RAM के और जाना आपने 8 GB RAM के और नहीं जाना विकाज इन फ्यूचर आपको laptop चेंज करना पर जाएगा बट अगर आप 16 GB RAM ले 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 तो आपके लिए perfect deal हो जकता अगर आप 16 GB के भी अपर चला जा आया जो आपकी category लिए बहुत ज्यादा अपरेज़र काम करना जाते हो प्लस अगर आपने प्रोग्रामिंग करने कोडिंग करने आपके लिए यह laptop परफेक्ट डील हो सकते है आपको काम है वो स्मूथली होगा नावली कर से होगा आपको कोई भी इस्यू नहीं आने वाला यहिंवे एक हो जाती है घतम अगर्व गेस दियुए विडिको लाइक करना कमेंट करना दोस्तों और दोस्तों के भी सुभी द्न उनको भी गैदना की चानकों करते सब्सक्राइब वीडियो को गरते लाइक एन इस्टाग्राम पे फालो लिंक वगर आएर आपको डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में देखने को मेल जेगा सोच आलवाजना अभी मिलते नाक्स्ट वीडियो में वीडियो को साथ थेंच्च्च्च ताह के चानकों को अगए प्हीं अर Yemen टाय संक्ट जब हा सबमक्व आएर को आएर के इस वीडियो प्रीकिन को अबार आएरॅ को आएर को में आएर के साथ सब्सराइब